हेलो आल एंड वेलकम तो रिकॉगनिशन आई एस करेंट अफेर्स क्वेशन में 18 जून की करेंट अफेर्स फड़ाफट देख लेते हैं इसके आंसर भी देखेंगे और साथ ही साथ में इससे रेलेटिट कुछ हो भी जो इंपॉर्टेंट डीटील से उसके बारे में भी सब्सक्रिप्शन इसके लावा करेंट अफेर्स सीरीज लॉंच हो रखी है जिसमें 1200 क्वेशन से इस विल बी वेरी मुच यूसफुल फॉर्यूर्स इग्जामिनेशन प्रिलिम्स इग्जामिनेशन विच इस गोईंग टो बेहल इन 4th of October सबसे पहला क्वेशन है बेसिकली Asian Infrastructure Investment Bank के बारे में जहाँ पर question है 2015 में establish किया गया था yes but this is correct और उसके बास यह operation करना शुरू कर दिया है 2016 में बिल्कुल correct statement है यहाँ पर अगर देखें headquarter क्या यह बीजिंग में है यह बीजिंग में ही है आपको doubt नहीं होना चाहिए कुछ institutions के Shanghai में भी है बट वो अलग चीज AAIB का बीजिंग में है ध्यान रखेगा it has only Asian members and sanctioned load only to its members नहीं देखिया ऐसा कुछ भी नहीं है इसके members अब all throughout the world हो गया है Brazil भी है South America की भी countries है European countries भी है तो लग बलो हर जगा इसके member बन चुके है voting के अगर बात करें तो one vote one country one vote होता है नहीं यहाँ पर क्या है percentage share holding तो percentage share holding जैसे सबसे ज्यादा किसकी है सबसे ज्यादा है चाइना की उसके बाद से 7% के near about में इंडिया के आ जाती है तो यह near about में 7% और चाइना की 26% के around around में है तो जितना percent इनका share होता है उत्तरा इनका voting share भी हो जाता है तो यह बिल्कुल correct नहीं होगा किवल और किवल option इसमें एक correct हो जाएगी इसके बारे में separate video A.A.I.B. को ले करके मैं निकाल दूँगा जिससे आपको details भी पता चल जाएगी तो basically news कुछ इससे related थी जहाँ पर A.A.I.B. से इंडिया ने COVID response के रूप में एक loan ल facility चाइना यहाँ पर largest shareholder A.A.I.B. का जिसमें 26% के असपसने share है और बाकी इंडिया का है 7.62% share और support to India claim is to ensure economic resilience to prevent long term damage to the productive capacity और इस तरीके से यहाँ पर चीज़े कही गई है इंडिया एक्सप्रस की news है साथ ही साथ में दहिंदू की भी news बनी हुई है next question के बारे में बात करें तो next question is select the correct statement about national housing bank तो national housing bank के बारे में है फटापट हमारे पास जैसे कई सारे regulatory institutions होते हैं जैसे RBI होती है हमारी जो basically जितने भी banks है उनके monetary transactions को regulate करती है इसी तरीके से जितने भी insurance regulators है तो insurance regulatory department authority of India यह हो जाती है IRDI से भी इसी तरीके से हो जाती है जो basically stocks mutual funding को देख लेती है इसी तरीके से housing finance को देखने के लिए NHB होती है तो national housing bank यह देख रही होती है जितने भी housing banks या housing transactions होती है उनको यह देख रही होती है 2011-2007 से basically start हुई है और Residex ये एक index निकाली आती है इसके द्वारा जिसको बोलाता है Residex ठीक है तो यह basically transactions मतलब कि यह index न monitoring of RBI and regulate housing finance related transition बिल्कुल correct statement है recently RBI has taken NHB देखें टेकें ओवर नहीं किया है इसके shares को कई सारे मतलब shares की holding जो होती है वो RBI ने ले लिया है there is no existence no ऐसा कुछ भी नहीं है actual में there is existence of NHB तो इस वज़े से यह statement गलत हो जाएगी केवल और केवल statement one correct होगी answer इसका A हो जागा इसे related यहाँ पर RBI ने अपनी draft guideline निकाल दी है जिसके basis पे आगे जाकर के जितने भी non banking financial corporations जो housing में काम कर रहे होते हैं उनके लिए guideline मिल गई है यह guideline आपके लिए important नहीं है यह news पर नहीं है बस लेकिन यहाँ पर जो यह NHB के बारे में है यह आपके लिए important हो जाती है तो यह चीज आगे अगर next question के बारे में बात करें तो next question हमारी है this is basically related with UNCCD जहाँ पर United Nations Convention to Combat Desertification है तो it is established in 1994 बिल्कुल correct statement है 1992 में पहले Rio Summit जब हुई थी तो वहाँ से दो institutions सामने निकल के आई थी एक institution जो climate change में काम कर रही होती है और दूसरी जो biodiversity को preserve करने में काम करती है जो climate change के लिए उस biodiversity को conserve करती थी उसका नाम पड़ा UNCBD Convention to Biodiversity तो इस तरीके से जब यह UNFCCC की meeting आगे होती है 1994 में तो उस समय एक निया body निकल के आता है UNCCD जो यही है Convention to Combat Desertification तो यहाँ पर अगर बात करें अगर बात करें इस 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 तो लीगली बाइंडिंग इंटरनेशन आगर इस देखें यह निगली बाइंडिंग होता है बिल्कुल करेक्ट स्टेट्मेंट है इनको हमेशा आप रूप करके पर चेक जरू करिए लेकिन यह करेक्ट स्टेट्मेंट है एजिंडा 21 से एक मात्र यही एक ऐसा डारेक रिकमेंडेशन है जो बेसिकली अप्लाई कर दिया गया इंप्लीमेंट कर दिया गया तो दोनों स्टेट्मेंट करेक्ट है आंसर इसका सी हो जाएगा आगे बात करें क्वेशन नमबर फूर के बारे में तो क्वेशन नमबर फूर है फूर्थ इस्टेट ऑफ मैटर यह खोच करके निकल के आई है इसमें देख लेते हैं पां स्टेट ऑफ मैटर और इसको बलाता है बी इसी को बोल सकते हैं बोस आइंस्टीन कंडेंसेट तो यह बिसिकली फिफ्ट स्टेट ऑफ मैटर है क्वेशन में पूछा गया फूर्थ कौन सा है तो फूर्थ आप बता देंगी की प्लाज्मा है इसके लिए देखे सेपरेट व और करेंट रफेर्स तो क्या यह बहुत पुरानी न्यूज है तो दिनेज गोस्वामी कमिटी बेसिकली बठाई गई थी इलेक्टोरल रिफॉर्म के लिए बहुत सारी कमिटी जैसे तारकुंडे कमिटी हो गई या फिर दिनेज गोस्वामी कमिटी हो गई यह सारी कमिटी एलेक्टोरल रिफॉर्म से हिर लेट हैं तो यह थी बैसिकलिए आज की पूले डिसकुशन अगर आपको कोई डाउट होता है कोई परक्षानी होती है कोई क्वारी होती है तो आप इन चैनल्स का यूज करके हम तक रीच आउट कर सकते हैं मिलते हैं अपने नेक्ट चूडिय एंड थैंक यू सो मच